panchkula के संवेदनशील क्षेत्रों में पुलिस गश्त बढ़ाने, शरारती तत्वों पर सख्त कार्रवाई करने को लेकर जेजेपी नेतागण पुलिस आयुक्त संजय कुमार से मिले। जजपा पार्टी के panchkula के शहरी जिलाध्यक्ष OP सिहाग ने बुधवार को panchkula पुलिस के नवनियुक्त पुलिस आयुक्त संजय कुमार से उनके कार्यालय में जाकर मुलाकात की और उनको बुके भेंट किए और उनसे जिले में तथा panchkula में कानून व्यवस्था में और ज़्यादा सुधार लाने तथा पूरे पुलिस अमले को चुस्त दुरुस्त बनाने बारे चर्चा की। जिला शहरी अध्यक्ष OP सिहाग ने पुलिस आयुक्त को बताया कि पिछले दिनों में कानून व्यवस्था में सुधार हुआ है, परंतु कानून व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन लाने के लिए काफ़ी कड़ी मेहनत व ईमानदारी से काम करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि पुलिस थानों व चौकियों में अच्छी सूझबूझ, सकारात्मक सोच रखने वाले कर्तव्यपरायण एवं ईमानदार पुलिस अधिकारियों की ड्यूटी लगाई जानी चाहिए। जजपा शहरी जिला अध्यक्ष OP सिहाग ने पुलिस आयुक्त से आग्रह किया है कि शहर में जो क्षेत्र ज़्यादा संवेदनशील हैं वहां पर पुलिस की ज़्यादा गश्त बढ़ाई जाए। शहर में चोरी, लड़ाई झगड़े, बदमाशी या नशे के कारोबार शामिल लोगों की पहचान करके उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने पुलिस आयुक्त को एक सुझाव भी दिया कि जिला प्रशासन द्वारा सेक्टर पाँच panchkula में शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन करने के लिए जो स्थान निश्चित किया हुआ है उसको वहां से बदलकर माता मनसा देवी क्षेत्र में चंडीगढ़ आईटी पार्क के पास खुली जगह में कहीं भी निश्चित कर दिया जाए। ऐसा करने से शहर की सबसे भीड़ वाली सेक्टर सात और अठारह की सड़क पर प्रदर्शन करने वालों की वजह से हर रोज़ लगने वाले जाम से निजात भी मिलेगी। पुलिस आयुक्त संजय कुमार ने जजपा नेताओं को आश्वासन दिया कि panchkula में बेहतर कानून व्यवस्था को हर हालत में लागू किया जाएगा। चोरी की घटनाओं, नशाखोरी व अन्य अपराधों पर शिकंजा कसने के लिए सभी थाना प्रभारियों को सख्त निर्देश दे दिए हैं। उन्होंने जजपा के पदाधिकारियों से भी पुलिस को पूरा सहयोग देने तथा अगर उनको किसी भी अपराधी अपराध या कानून तोड़ने वाले लोगों के बारे में जानकारी हो, पता चले, बेझिझक उनको बताएं ताकि आपराधिक घटनाओं पर अंकुश लगाया जा सके। जजपा नेताओं ने उनको पूरा सहयोग देने का भरोसा भी दिलाया। इस मौके पर जजपा के नगर निगम पार्षद राजेश निषाद, जजपा नेता के केसी भारद्वाज, सुरेंद्र चड्ढा, भीम गौड़, राजेश भारद्वाज, हीरामन वर्मा और अन्य लोग हाजिर थे।